Hello friends, welcome back to my channel, this is Subhash. चलिए देखते हैं कल मार्केट कहाँ मोमेंटम कर सकता है, कौन सा स्टॉक आप ट्रेड कर सकते हो, इसके पीछे का लॉजिक क्या है। कल हम लोगों ने डिस्कशन किया था मार्केट थोड़ा सा वोलेटाइल हो सकता है इसी रेंज के अंदर, क्योंकि 38,500 एक रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा एंड नीचे की तरफ ये स्विंग हो गया, 38,000 राउंड लेवल हो गया, ये सारे सपोर्ट की तरह काम करेंगे। सेलिंग के लिए हम लोग प्लान नहीं किए थे, सेलिंग के लिए इसके नीचे अगर प्राइस एक्शन बनेगा तभी हम लोग प्लान किए थे, लेकिन अगर बाइंग के लिए देखेंगे 38,400 क्रॉस करते ही साथ हम लोग प्लान कर सकते थे पचास से साठ रुपए स्टॉप लॉस डालकर। मॉर्निंग आवर में एक बार टच हुआ, उसके बाद ये कंटिन्यूसली वॉलेटिलिटी इसी रेंज के अंदर बना रहा। अभी आपको समझ में आ रहा होगा किस तरीके से मार्केट वॉलेटाइल हो सकता है। एक ट्रेंडिंग मार्केट रहा, अभी वॉलेटाइल है, अभी एक कंटिन्यूएशन में जा सकता है। अभी अगर देखेंगे यहाँ पे एक इनसाइड कैंडल बना, बहुत सारे लोग इसके अंदर भी ट्रेड किए होंगे, समवेयर अराउंड इसी लेवल पे भी एक इनसाइड कैंडल था, लेकिन यहाँ पे ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं हुआ और इस लेवल पे ट्रेड एग्जीक्यूट हुआ और बहुत ही अच्छा ट्रेंड मिला। Do let me know in the comments कितने लोग आज इसको ट्रैक कर रहे थे या देख रहे थे, या फिर आपको धीरे धीरे कॉन्फिडेंस मिल रहा है इनसाइड कैंडल सेटअप के ऊपर ट्रेड करने में। देखिए मैं बहुत सारे सेटअप है, लेकिन एक सेटअप को पहले थाउजेंड टाइम प्रैक्टिस कर लो। जब एक बार प्रैक्टिस कर लोगे, बस आप सेटअप प्रैक्टिस नहीं कर रहे हो, आप प्राइस को देख रहे हो, प्राइस कैसे मूवमेंट कर सकता है वो इंस्ट्रूमेंट को आप देख रहे हो, तो ये धीरे धीरे एक्सपीरियंस आपको आने वाले टाइम में काम आएंगे। अभी अगर हम लोग करंट लेवल पे बैंक निफ्टी देखेंगे, एक अच्छे लेवल पे क्लोज हुआ है, नो डाउट यहाँ पे एक स्विंग था तो सपोर्ट के आसपास है, तो 38,580 क्रॉस करते ही साथ हम लोग फिर से इसको परचेस कर सकते हैं। सिक्सटी रुपीज का स्टॉप लॉस होना चाहिए, ये सबसे अच्छा ट्रेड होने वाला है अगर कल ये क्रॉस करता है। पचास से साठ रुपए का स्टॉप लॉस रहेगा और फ्लैट खुलना चाहिए। बहुत बड़ा gap down in the sense 38,400 के आसपास अगर यहाँ पे कहीं पे गैप डाउन खुलता है 38,400 या इसके नीचे, फिर इसको हम लोग इग्नोर कर देंगे, ये ट्रेड और वैलिड नहीं होगा। ये वैलिड तब है जब 38,450, 500 ये सारे लेवल पे ओपन होता है और फिर ये 38,570, 80 क्रॉस करता है, फिफ्टी सिक्सटी रुपीज का स्टॉप लॉस रहेगा, वन टू टू टारगेट होना चाहिए, बहुत अच्छे लेवल पे दिख रहा है। सेलिंग के साइड ये सारे स्विंग मार्क करते चलो, ये स्विंग के नीचे जब प्राइस एक्शन दिखेगा फिर हम लोग इसको सेल करने का प्लान करेंगे। अभी थोड़ा सा सेलिंग दूर है तो थोड़ा हम लोग बाइंग के साथ कॉन्सेंट्रेट करते हैं, ट्रेंड के साथ चलते हैं। जब भी स्विंग ब्रेकआउट देता है एक अच्छा मोमेंटम आ सकता है। तो चलिए अभी हम लोग निफ्टी फिफ्टीन मिनट चार्ट्स के अंदर देखेंगे। निफ्टी कल मैंने आप लोगों को मना किया था ट्रेड करने के लिए क्योंकि वोलेटाइल क्रिएट कर सकता है। अगर आपको ट्रेड करना है, एक ट्रेड आप लोग बैंक निफ्टी में कर सकते हो, 38,400 ये क्रॉस करते ही था, तो जब ये क्रॉस किया एक अच्छा मोमेंटम दिया। निफ्टी थोड़ा सा वोलेटाइल होकर मॉर्निंग आवर में एक अच्छे लेवल पे क्लोज दिया है, लास्ट स्विंग के पास क्लोज दिया है, एक अच्छा ब्रेकआउट इसके अंदर हो सकता है। 18,000 अगर ये कल भी क्रॉस करता है हम लोग फिर से इसको परचेस कर सकते हैं। 25 टू 30 रुपीज का स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन टू टू टारगेट होना चाहिए। ये इनवैलिड तब होगा जब बहुत बड़ा गैप डाउन खुल जाए, 17,920 या 30 के नीचे अगर कहीं पे गैप डाउन खुले फिर हम लोग इसको इग्नोर करेंगे। अगर ये 17,960 या फ्लैट इसी लेवल पे कहीं पे ओपन होता है तो एक अच्छा मोमेंटम इसके साइड भी हो सकता है। तो कल बैंक निफ्टी निफ्टी दोनों आप लोग ट्रैक कर सकते हो। बाइंग के साइड पहले फ्लैट खुलना चाहिए। पहला स्टॉक है वीडीएल, अगर हम लोग देखेंगे एक अच्छे लेवल पे ट्रेड कर रहा है, ब्रेकआउट ऑलरेडी दे चुका है, यहाँ से ये कंटिन्यू हो सकता है, 320 के आसपास ये जा सकता है क्योंकि लास्ट स्विंग ऑलरेडी टेस्ट हो चुका है, तो यहाँ पे एक ब्रेकआउट का सिनेरियो दिख रहा है। 313 क्रॉस होते ही साथ दो रुपए का स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन टू टू का टारगेट होना चाहिए, एक अच्छे लेवल पे ये दिख रहा है। नेक्स्ट स्टॉक है हेवेल्स, अगर हम लोग देखेंगे 1400 के आसपास नो डाउट एक रेजिस्टेंस था, कंटिन्यूसली सेम लेवल पे ट्रेड कर रहा था, आज ऑलरेडी एक ब्रेकआउट दे चुका है। 1422 के ऊपर एक बाइंग का मोमेंटम आ सकता है, फाइव रुपीज का स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन टू टू टारगेट होना चाहिए, एक अच्छे लेवल पे ये स्विंग के आसपास नो डाउट एक रेजिस्टेंस मिलेगा, लेकिन उससे पहले दस रुपए का प्रॉफिट हम लोग को मिल चुका होगा। नेक्स्ट स्टॉक है ओएनजीसी, अगर हम लोग देखेंगे एक अच्छा मोमेंटम के बाद यहाँ पे थोड़ा सा भी पॉज ले रहा है। अगर यहाँ पे देखेंगे इनसाइड कैंडल कंटिन्यूसली बना रहा है और यहाँ से 160 का लेवल हो सकता है और एक बार रिटेस्ट करें तो 160 159 के लिए हम लोग इसको प्लान कर सकते हैं। 163 इमीडिएटली क्रॉस करते ही साथ हम लोग इसको प्लान कर सकते हैं। एक रुपए का स्टॉप लॉस होना चाहिए, जिससे ज्यादा का जरूरत नहीं है। एक अच्छे लेवल पे दिख रहा है, कल अगर ये फ्लो में आ जाता है हो सकता है एक नया लो लगाए या 160 के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट कर दे, तो एक अच्छा रिस्क टू रिवॉर्ड दिख रहा है, वहां पे हम लोग प्लान कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक है बायोकॉन, अगर हम लोग देखेंगे ये कंटिन्यूसली सेम लेवल को हिट कर रहा है, सेम लेवल कंटिन्यूसली ट्रेड कर रहा है। 358 के नीचे एक सेलिंग का प्रेशर फिर से आ सकता है, तीन रुपए का स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन टू टू का टारगेट होना चाहिए, समवेयर अराउंड 350, 349 यहाँ तक मार्केट आ सकता है, तो एक अच्छे लेवल पे दिख रहा है। और यहाँ पे ये ट्रेंड लाइन कोशिश कर रहा है ब्रेक करने का, लेकिन कर नहीं पा रहा है। अगर इसके नीचे एक बुलिश कैंडल क्लोज देता है आने वाले टाइम में एक अच्छा मोमेंटम बाइंग के साइड हो सकता है, लेकिन करंट लेवल पे ये सपोर्ट मल्टीपल टाइम हिट कर चुका है, तो चांसेस आर वेरी है कि अगर इसके नीचे आना शुरू कर देता है एक सेलिंग का प्रेशर आ सकता है। लेकिन एक पॉइंट ध्यान में रखो, 360 के आसपास इसको ओपन होना चाहिए। अगर बहुत बड़ा गैप अप खुलता है 362, 63 इसके पास अगर गैप अप खुलता है फिर हम लोग इसको इग्नोर करेंगे, क्योंकि 63 से ये 58 आते आते ऑलरेडी प्रॉफिट जा चुका होगा, ऑलरेडी सेलर प्रॉफिट ले चुके होंगे, फिर कंटिन्यूस मोमेंटम होना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा। इट्स ऑलवेज बेटर मार्केट अगर फ्लैट खुलता है फिर ब्रेक ब्रेकडाउन होता है, फिर एक अच्छा सेलिंग का प्रेशर यहाँ पे आ सकता है। आई होप ये सारे पॉइंट आप लोगों को समझ में आ रहे होंगे। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर करो फ्रेंड्स। अभी के लिए इतना ही, थैंक यू.